बॉलीवुड में 60, 70 और 80 के दशक में कई शानदार फिल्में जैसे यादों की बारात, कयामत से कयामत तक, कारवां, तुमसा नहीं देखा और बहारों के सपने फिल्में देने वाले डायरेक्टर nasirhussain के पोते और बॉलीवुड सुपरस्टार aamirkhan के भांजे imran khan आखिरी बार फिल्म कट्टी बट्टी में नजर आए थे। ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह फ्लॉप थी। इमरान खान ने अपने करियर की शुरुआत साल 2008 में आई फिल्म जाने तू या जाने ना से की थी। इमरान की ये डेब्यू फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सुपरहिट रही थी। इसके बाद से इमरान का करियर ग्राफ बढ़ने लगा था। साल 2010 में आई film I hate love story में भी इमरान खान को लोगों ने खूब पसंद किया। इस फिल्म में सोनम कपूर के साथ इमरान की केमिस्ट्री खूब जमी थी। इस फिल्म ने इमरान खान को स्टार बना दिया। इमरान खान ने अपने करियर में तेरह फिल्में की हैं, जिनमें से केवल चार हिट मूवी ही दे पाए हैं। बाकी की फिल्में फ्लॉप रही हैं। इमरान खान बॉलीवुड के फिल्मी घराने से आते हैं। इमरान ने साल उन्नीस सौ बानवे में बतौर बाल कलाकार जो जीता वही सिकंदर में भी काम किया था। इमरान खान भले ही स्टार किड हों, लेकिन कुछ ही साल में इमरान की स्टारडम धुआं हो गई। इमरान खान सात साल से पर्दे से गायब हैं। आखिरी बार 2015 में आई फिल्म कट्टी बट्टी में नजर आए इमरान खान सात साल से काम की तलाश में हैं, लेकिन अभी तक कोई भी बड़ी फिल्म का अनाउंसमेंट इमरान खान की तरफ से नहीं किया गया है। साल 2011 में आई फिल्म मेरे ब्रदर की दुल्हन फिल्म में भी इमरान खान को खूब पसंद किया गया था। कैटरीना कैफ और अली जफर के साथ आई इमरान की ये फिल्म सुपरहिट रही थी। इससे पहले दिल्ली बेली भी इमरान की एक हिट फिल्म साबित हुई थी। लेकिन बीते सात साल से इमरान को काम का इंतजार है। अब देखना होगा कि क्या इमरान अपने स्टारडम को बरकरार रख पाते हैं या नहीं। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें।